हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, नवरात्रि का पावन पर्व आ चुका है। नवरात्रि के पावन पर्व, जो ये नौ दिनों का पर्व है, यह आप लोगों के जीवन में सुख, समृद्धि, धन, दौलत और लाभ की प्राप्ति करवाने वाला है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि अगर ज्योतिष शास्त्र की माने तो आप लोगों के जीवन में नवरात्रि के बाद तीन घटनाएँ होने वाली हैं। नौ रूपी माता दुर्गा जी अपने भक्तों के कष्टों का समाधान करती हैं, अपने भक्तों के कष्टों का वो हर लेती हैं। तो ऐसे में अब की बार नौ रूपी माता दुर्गा जी की कृपा आप पर विशेष होने वाली है, जिनकी वजह से नवरात्रि के बाद यह तीन घटनाएँ आपके जीवन की ज़िंदगी और रूपरेखा में बहुत बड़ा बदलाव करने वाली हैं। मित्रों, यह ज्योतिष का विषय बहुत ही खास और महत्वपूर्ण रहेगा, इसलिए आप लोगों से अनुरोध और विनती भी करेंगे कि आप इस ज्योतिष के कार्यक्रम में अंत तक बने रहें, क्योंकि वो कहते हैं ना, मनुष्य के जीवन में सुख और दुख आते जाते रहते हैं। मनुष्य जिस प्रकार से कर्मों को करता है, मनुष्य के जीवन में उसी प्रकार से सुखों की प्राप्ति होती है, तो वही कर्मों के देखकर ही दुखों का भी सामना करना पड़ता है। परंतु मनुष्य अगर माँ के शरण में जाए तो माँ हर दुख को दूर करती हैं और भक्त के सभी पाप को नष्ट करती हैं और आपको क्षमा करती हैं। तो कुछ ऐसा ही आप लोगों के जीवन में नवरात्रि के बाद होने वाला है। आप लोगों के जीवन में ये तीन घटनाएँ निश्चित तौर पर होगी और वहीं ज्योतिष की माने तो यह तीन घटनाओं के कारण ही आप लोगों के जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियाँ, समस्त प्रकार के कष्ट, समस्त प्रकार की जितनी भी विपरीत परिस्थितियाँ हैं वह सारी की सारी दूर होंगी और आप लोगों के जीवन में धन धान्य की प्राप्ति होंगी, व्यापार व्यवसाय में तरक्की करोगे। मित्रों, एक एक जानकारी आपके लिए बहुत ही खास और आपकी ज़िंदगी को बदलने वाला होगा, इसलिए आप लोगों से अनुरोध करेंगे कि अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तभी इस वीडियो को पूरा देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो भी जानकारी आपको बताने वाला हूँ वो आपके जीवन से जुड़े उन तमाम रहस्यों के बारे में है जिन्हें सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए। और ज्योतिष की माने तो मित्रों, आप लोगों के जीवन में ये तीन गुप्त और रहस्यमयी चीज़ें नवरात्रि के बाद जो होने वाली हैं वो आपके जीवन को नई दशा, नई दिशा और नई गति और नया वृद्धि देने वाला है। तो मित्रों, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, आपने अक्सर देखा होगा कि आप किसी काम में बहुत मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा ही मेहनत करते हैं, परंतु कई काम ऐसे होते हैं जो आपके समय से पूरे ना होते हैं। तो ऐसे में उस काम के पीछे और बाद में आप देखोगे कि वह काम आपके बिना मेहनत, बिना प्रयास से ही ऑटोमेटिक हो रहा है। और कई बार आपने देखा होगा कि आप करना तो कुछ चाहते हो लेकिन हो कुछ और जाता है, और जब भी जो होता है वो आपके हित में होता है, वो आपको लाभ दिला जाता है। तो मित्रों, वह माता रानी की कृपा है। माँ आप लोगों पर बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न है और माँ के शरण में आप आए हो तो माँ आप लोगों के जीवन के कष्टों को अवश्य दूर करेंगे। आप लोगों के जीवन में जो भी परेशानियाँ, जो भी विपरीत स्थितियाँ या जो भी कष्ट हैं, उन सभी से आप लोगों को छुटकारा मिलेगा। मित्रों, नौ रूपी माता दुर्गा जी की कृपा से आप लोगों के मन की इच्छा पूरी होंगी, जिनसे खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आप आस्था और विश्वास को बनाए रखें, माँ आप लोगों की मनोकामनाएं अवश्य पूर्ण करेंगे। अगर आप किसी ऐसी परिस्थिति में फंसे हैं जिससे निकलना बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही संघर्षपूर्ण है और आपके काफ़ी प्रयास करने के बाद भी आप अगर उस परिस्थिति से निकल पाने में असफल हैं या आपको सही मार्ग दिख ही नहीं रहा है, तो ऐसे में आप अपने मन को माँ पे लगाएं। माँ नौरूपी दुर्गा माँ आप लोगों के जीवन में उस परिस्थिति से निकलने में आपका सहयोग करेंगी। और विश्वास मानिए मित्रों, अगर आप सच्ची श्रद्धा के साथ माँ का नाम लोगे और माँ से कहोगे जो भी आपकी इच्छाएं हैं, तो माँ आप लोगों की इच्छाएं अवश्य पूरी करेंगी। मित्रों, वहीं नवरात्रि के बाद आपके भाग्य का कुछ ऐसा रूपरेखा बदलेगा और कुछ ऐसी बदलियाँ, परिस्थितियाँ बदलेंगी जिनसे कि आपके भाग्य का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। भाग्य भी आपके ऊपर मेहरबान होने वाला है, जो आपके जीवन में, बिजनेस में, व्यापार में, कारोबार में, पढ़ाई लिखाई में और आप लोगों के दैनिक दिनचर्या में कारगर सिद्ध होगी। आपकी दीर्घकालीन योजनाएं गति पड़ेंगी। वहीं आप लोगों को किसी बड़े हस्ती से जुड़ने का मौका मिलेगा। बड़ी प्रसिद्धि, बड़ी कामयाबी और बड़ा सपना आपका पूरा होने वाला है। मित्रों, अगर आप लंबे समय से नई योजनाओं पर काम तो कर रहे हैं, विचार तो कर रहे हैं, परंतु उसे अमल कर पाने में अगर आप असफल हो रहे हैं, तो ऐसे में आपकी बार वह कार्य सफल होगा। नवरात्रि के नौ दिनों में आपके की हुई पूजा और माँ पर लगाई हुई आस्था और विश्वास और माँ पर लगाया हुआ ध्यान आपको जीवन में कामयाब करने वाला है। आपको वह घड़ी मिलने वाली है, वह आपको जरिया मिलने वाला है या वह रास्ता, वह गति मिलने वाली है जिस पे चलकर आप प्रसिद्धि को हासिल कर सकोगे और अपने नए मुकाम को हासिल करने वाले हैं।
मित्रों, नौ रूपी माता दुर्गा जी की कृपा से, माँ अम्बे जी की कृपा से आप लोगों के सभी बिगड़े कार्य बनेंगे और पैतृक संपत्ति से संबंधित मामला भी आपके जीत में आने वाला है, आपको जीत दिलवाने वाला है। आपकी सभी योजनाएँ सफल होंगी और लोगों का, परिवार का भरपूर सहयोग मिलेगा। आप जितना कल्पना भी न कर सको, आप जितना उम्मीद भी न कर सको, आप जितना माँ से मांगे भी न होगे, उतना ज़्यादा आपको धन के साथ साथ प्रसन्नता मिलेगी, खुशी मिलेगी। और अगर आपका मन खुश हो चुका तो आप सभी पर प्रसन्न होगे और सभी लोगों पर आपकी बातों का असर होगा। सब लोग आपकी बातों को सुनेंगे। वहीं महत्वपूर्ण कार्य भी आपके समय से पहले ही पूर्ण होंगे। परंतु मित्रों, आप लोगों को एक सलाह मैं देना चाहूँगा कि जब भी आपको जीवन में प्रसिद्धि मिले, जो कि नवरात्रि के बाद मिलने वाली है, मित्रों, जब भी आप लोगों के जीवन में आपको तरक्की मिलना प्रारंभ हो, आप अपने वाणी और व्यवहार को जितना हो सके सरल बनाएँ। लोगों की भावनाओं को ठेस पहुँचाने का कार्य बिल्कुल भी ना करें। लोगों की बद्दुआ आप बिल्कुल भी न लें। लोगों के साथ कटु वचन का प्रयोग बिल्कुल भी न करें। जितना हो सके सरल, सभ्य और वातावरण को शुद्ध बनाए रखने के लिए आप भरसक प्रयास जरूर करते रहें। अहंकार से बचें। अहंकार आपके जीवन में फिर से वही परेशानी, फिर से वही घड़ी उत्पन्न कर सकती हैं। इसलिए आपको अहंकार से बचना होगा और विनम्रता से लोगों के साथ बातें करनी होंगी। आपको सरकार की ओर से भी बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। अगर आप कारोबारी टेंडर वाले हैं या फिर अगर आप इस समय बेरोजगार हैं तो आप लोगों को रोजगार मिलेगी। खास तौर पर जो लोग कपड़े के व्यापारी हैं, हार्डवेयर के व्यापारी हैं, इलेक्ट्रिक शॉप के व्यापारी हैं, या फिर आप नए शॉप के उद्घाटन करना चाहते हैं, नए शॉप को खोलना चाहते हैं, तो आपको इस सभी कार्यों में प्रसिद्धि और बड़ा उपलब्धि मिलने वाला है। आपके बिजनेस का एक नया विस्तार आपको ऑटोमेटिक दिखेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ही बेहतरीन रहेगा। आप नए वाहन, फोर व्हीलर या टू व्हीलर की खरीदारी नवरात्रि के बाद बहुत ही आसानी से कर सकोगे। आपके सभी महत्वपूर्ण कार्य में तेजी आएंगी, मित्रों का सहयोग मिलेगा और आप लोगों को किसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी को निभाने का मौका भी मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए भी आने वाला समय नवरात्रि के बाद बहुत ही खास रहने वाला है। विद्यार्थी भी वर्ग भी अच्छा कमा सकते हैं। वहीं परीक्षा में आ रही आपकी सभी समस्याएं समाप्त होंगी। आप लोगों के जीवन में बहुत बड़ा वृद्धि होगा, आपका प्रभाव बढ़ेगा, आपका प्रताप बढ़ेगा और आपके जीवन में सफलता मिलेगी। सामाजिक कार्य क्षेत्र में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकोगे और आपके सामाजिक क्षेत्र में बेहतरीन कार्य करने का मौका भी मिलेगा।
मित्रों, इस समय अगर आप छोटी नौकरी करते हैं, अगर आप इस समय किसी व्यापार व्यवसाय का विस्तार करते हैं तो वह भी आपके लिए सफलता को दिलवाने वाला होगा। छोटे से छोटे कारोबारियों, छोटे से छोटे नौकरी वालों, छोटे से छोटे काम करने वालों को बड़ी प्रसन्नता और आय के असीमित साधन मिलने वाले हैं। आय का इतना बड़ा स्रोत मिलेगा जिसे आप जितना भी खर्च करो आपके पैसे खर्च ही न होंगे। इतनी बड़ी उपलब्धि और इतना बड़ा संसार और इतनी बड़ी आपको खुशी और कामयाबी मिलने वाली है। मित्रों, बस आपको अंत में कहना चाहूँगा कि माँ नौ रूपी माता दुर्गा जी पर विश्वास अडिग बनाए रखें। माँ दुर्गा अपने सभी भक्तों को जरूर मनोकामना पूर्ण करती हैं। माँ दुर्गा आप लोगों पर प्रसन्न होंगी और आप लोगों के जीवन को, करियर को सही दिशा देंगी और आप लोगों के जीवन में परेशानियों से आपको छुटकारा दिलवाएंगी। माँ के एहसान क्या कहूँ, माँ अपने भक्तों की, अपने बेटों की, अपने पुत्रों की हर मनोकामना अवश्य पूरी करती हैं। बस सच्ची श्रद्धा और लगन माँ पर होनी चाहिए। विश्वास रखो, माँ हर वह खुशी देगी जो आप पाना चाहते हो। मित्रों, अंत में आपसे कहूँगा कि सच्ची श्रद्धा के साथ कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय माँ दुर्गा, जय माँ अम्बे, हर हर महादेव, जय भोले बाबा, जय माँ पार्वती अवश्य लिखें। मित्रों, जरूर आपको खुशखबरी मिलेगी। आपका दिन बेहतर बने। धन्यवाद। जय माँ विंध्यवासिनी, जय माँ दुर्गा, जय माँ अम्बे।